गाइस, नए साल की शुरुआत ही बहुत ही धमाकेदार फोन के साथ शुरू हो गई है। यहाँ पर Xiaomi ने लॉन्च किया है Redmi का 12 सीरीज और ये है मेरे पास Redmi Note 12 Pro Plus। अब लास्ट ईयर जाते जाते Realme ने भी एक तगड़ा फोन लॉन्च किया था जिसका नाम था Realme 10 Pro Plus। इसको हम कंपेयर करने जा रहे हैं इस फोन के साथ और जानेंगे डिटेल में इन दोनों फोन्स में आपको कौन सा लेना चाहिए, कैमरा किसका बेटर है, Display किसका बेटर है, सभी चीजों के बारे में डिटेल में पता लगाएंगे इस वीडियो में। मैं हूं दिव्यकांत, तो चलिए शुरू करते हैं टेक की बात Guiding Tech यानी GT Hindi के साथ। इस वीडियो में दिखाए जाने वाले सभी फोन्स की बाइंग लिंक अब आपको YouTube के नए व्यू प्रोडक्ट ऑप्शन में बहुत ही आसानी से मिल जाएंगी, जिससे कि आप डायरेक्टली फोन खरीद सकते हैं। ना ये दोनों फोन्स बहुत ही क्लोज है आपस में। यहाँ पर जो प्रोसेसर की बात करें तो दोनों ही फोन्स में बिल्कुल सेम प्रोसेसर्स मिलते हैं। यहाँ बात आती है Design की, जिनमें डिफरेंस देखने को मिलता है, Display क्वालिटी और भी कुछ कुछ चीजें हैं। Redmi आपको 108 ग्राम के आसपास मिल जाएगा और वहीं पर Realme लगभग 175 ग्राम के आसपास। इन हैंड फील के मामले में आपको Realme बहुत हल्का लगेगा, उसी के साथ साथ कर्व Display के कारण इसका जो ओवरऑल फील है आपको प्रीमियम लगता है एज कंपेयर टू Redmi। देखो Redmi पीछे नहीं है, इसका आपको इन हैंड फील ठीक ठाक लगेगा, लेकिन हाँ यहाँ पर आपको उतनी बढ़िया Design नहीं मिलती है जो आपको Realme में मिलती है। लेकिन Redmi में एडवांटेजेस हैं कुछ कुछ चीजों में। यहाँ पर आपको फ्रंट की साइड में गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन मिल जाता है, बैक की साइड में ग्लास तो दिया है लेकिन कोई सर्टिफिकेशन आपको वहां नहीं मिलेगा। उसी के साथ साथ प्लास्टिक फ्रेम मिलता है और three point five M M jack के साथ IR blaster भी मिल जाएगा। और वहीं पर Realme में फ्रंट में आपको ग्लास तो मिलता है लेकिन कोई सर्टिफिकेशन नहीं मिलता है, साथ ही साथ प्लास्टिक बैक मिलता है, फ्रेम भी आपको प्लास्टिक मिलती है, कोई 3.5 mm जैक और IR blaster तो Realme ने कभी दिया ही नहीं है। उसी के साथ यहाँ पर Redmi में आपको वही साइड माउंटेड Fingerprint Sensor मिलता है और वहां पर Realme में आपको इन Display Fingerprint Sensor मिलता है। तो ये आप अपने प्रेफरेंस के हिसाब से देख लेना, आपको साइड माउंटेड ज्यादा पसंद है या फिर इन Display. और इतना ही नहीं, Redmi में आपको IP53 water repellent rating मिल जाती है और ऐसा कुछ भी आपको Realme में नहीं मिलता है, तो ये भी एक चीज़ है, Redmi ज़्यादातर डिवाइसेस में ये वाटर रेपेलेंट Design देती है। अगर मैं अपनी बात बताऊं और अपनी एक्सपीरियंस की बात बताऊं तो Realme slightly better लगता है आपको Redmi से। कर्व्ड एज है, सामने से प्रीमियम लगता है बहुत देखने में, क्योंकि इसका कर्व Display जो है वो आपको बढ़िया लगेगा इन हैंड फील में भी और देखने में भी। Connectivity में आए तो आपको दोनों ही फोन्स में डुअल सिम कार्ड का सपोर्ट मिलता है, एक्सपैंड आप नहीं कर सकते हैं। उसी के साथ साथ 5G बैंड्स की बात करें तो दोनों में आपको इक्वल 5G बैंड्स मिल जाते हैं, दोनों ही में आपको 10 5G बैंड मिल जाएंगे। नॉर्मल कॉलिंग, वीडियो कॉलिंग और साथ ही साथ बाकी चीज़ों में कोई प्रॉब्लम नहीं है दोनों ही फोन्स में, तो ये भी बढ़िया है इन दोनों फोन्स में। Haptics में आए तो यहाँ पर Realme में काफ़ी बेटर वाइब्रेशन मोटर देखने को मिलती है और यहाँ पर फीडबैक भी उतना ही बढ़िया है as compare to Redmi। Redmi में आपको थोड़ा सा एवरेज टाइप का मोटर मिलेगा और उतनी बढ़िया फीडबैक हमें नहीं लगी टाइपिंग के वक्त भी और ओवरऑल गेमिंग के वक्त भी आपको बढ़िया Haptics फीडबैक जो है आपको मिलेंगी रियलमी में। And now coming to the front side, यानी कि Display की बात कर लेते हैं। सबसे पहले रियलमी की बात करें तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा 6.7 इंच का AMOLED display with 120 hertz of refresh rate, जिसमें आपको HDR10+ का सर्टिफिकेशन मिल जाता है और 800 निट्स की पीक ब्राइटनेस। और वहीं पर रेडमी में मिल जाएगा आपको 6.67 इंच का AMOLED display with 120 hertz of refresh rate, साथ ही साथ HDR10+ और डॉल्बी विजन का सर्टिफिकेशन और 900 निट्स की पीक ब्राइटनेस, और दोनों ही फुल HD plus resolution के साथ आते हैं। नाउ देखो Display के मामले में प्रीमियम लगता है रियलमी नो डाउट, लेकिन Display ब्राइटनेस के मामले में रेडमी काफी आगे है एज कंपेयर टू रियलमी। यहाँ पर जो पीक ब्राइटनेस है रेडमी का वो आपको 100 निट्स ज्यादा मिलती है, जब अगर आप साइड बाय साइड दोनों ही फोन्स को रखेंगे तो वो विजिबल होती है। और यहाँ पर रेडमी की जो पीक ब्राइटनेस है काफी बढ़िया है। अगर वाइड वन एल वन सर्टिफिकेशन की बात करें तो दोनों ही में आपको मिल जाते हैं। और वहां पर अगर नेटफ्लिक्स की बात करें तो रेडमी एक हाथ आगे है रियलमी से। यहाँ पर आपको रेडमी में मिल जाता है HDR10 और डॉल्बी विजन का सर्टिफिकेशन। अगर बात करें ओवरऑल मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस की तो यहाँ पर दोनों ही फोन्स में आपको बढ़िया ओवरऑल मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस मिल जाते हैं in terms of display quality, in terms of sound, दोनों ही काफी बढ़िया है। साउंड के मामले में मुझे रेडमी थोड़ा सा रिफाइंड लगा इसका ओवरऑल स्पीकर, लेकिन रियलमी में आपको एक वॉल्यूम बूस्टर का ऑप्शन भी मिल जाता है, जो कि जो इसका लोज और मिड्स को थोड़ा सा कम करके जो हाईस पार्ट है उसको बढ़ा देता है, ताकि आपको जो लाउडनेस है वो बढ़ जाए। वो मैं ज़्यादा प्रेफर नहीं करता, लेकिन 100% वॉल्यूम में रेडमी जो है थोड़ा सा ज़्यादा बेटर काम करता है एज कंपेयर टू रियलमी। लेकिन ओवरऑल Display क्वालिटी वाइज दोनों में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। बट एक चीज़ है, यहाँ पर मल्टीमीडिया प्लेबैक में अगर आप यूट्यूब में 4K HDR 60 FPS चलाते हैं दोनों ही फोन्स में, तो रियलमी जो है लैग करने लग जाता है, यानी कि जिटरी Display हो जाती है। ये मैंने रिव्यू में बताया था रियलमी के, अभी तक वो चीज़ सॉर्ट नहीं हुई है और ये चीज़ आपको रेडमी में नहीं मिलता है। रेडमी जो है 4K 60 FPS HDR video को बहुत ही आसानी से चलाता है, वहां पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब बात करें Performance की तो यहां पर देखो दोनों ही फोन्स में बिल्कुल सेम चिपसेट मिल जाते हैं। MediaTek Dimensity 1080 का processor with UFS 2.2 storage, दोनों ही Performance में बहुत बढ़िया है। यहाँ पर रैम मैनेजमेंट ले लीजिए, डे टू डे यूसेज ले लीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी दोनों ही फोन्स में। बेंचमार्क्स दोनों ही फोन्स में आपको लगभग सिमिलर देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ सीपीयू थ्रॉटलिंग भी आपको इक्वल देखने को मिल जाते हैं दोनों ही फोन्स में। थर्मल Performance यानी कि दोनों ही फोन का काफी बढ़िया है। गेमिंग पे आए तो दोनों ही फोन्स में हमने बीजीएमआई ट्राई किया और यहाँ पर आप आराम से स्मूथ प्लस एक्सट्रीम सेटिंग में चला सकते हैं या फिर आप HDR plus ultra setting में, तो दोनों ही फोन सपोर्ट करते हैं और प्लेबैक भी काफी अच्छा है। अभी सर्दियों का मौसम है तो अच्छा प्लेबैक मिल रहा है हमें, और साथ ही साथ मैं प्रेफर करूंगा जब आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए खेलें, यानी कि लंबे समय तक अगर आप गेमिंग कर रहे हैं तो मैं प्रेफर करूंगा कि आप मीडियम टू लो सेटिंग में खेलें तो आपको लंबे समय तक जो गेमिंग Performance है दोनों फोन्स की बढ़िया मिलती है। थर्मल्स बहुत अच्छे लगे दोनों फोन्स में, स्पेशली रियलमी में इतना पतला होने के बावजूद भी थर्मल्स काफी अच्छे हैं। अगर Software पे आए तो यहाँ पर आपको रेडमी में मिलता है MIUI 13 based on Android 12 और वहीं पर रियलमी में मिल जाएगा आपको Realme UI 4.0 which is based on Android 13। देखो 2023 में कोई फोन लॉन्च हो रहा है, अभी भी उसमें एंड्रॉइड 12 के साथ वो आए तो मुझे लगता है वो चीज़ होनी चाहिए, एंड्रॉइड 13 के साथ तो ज़्यादा बेटर रहता। तो लेकिन यहाँ पर एक एज है, रियलमी में आपको लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन मिल रहा है। उसी के साथ साथ जो यूआई है दोनों का काफ़ी अलग अलग है, Realme UI versus MIUI।
काफ़ी लोगों को MIUI काफ़ी पसंद आता है और वहीं पर Realme UI भी काफ़ी लोगों को पसंद आता है, तो ये अपने प्रेफरेंस के हिसाब से देख लेना। और यहाँ पर एक चीज़ देखने वाली बात है, देखो Realme में अभी भी काफ़ी सारे ब्लोटवेयर्स हैं इस फोन में, स्पेशली इवन अगर आप इंस्टॉल भी करते हैं कोई भी Software को तो वहाँ पर ऐड दिखाता है। वो चीज़ हमें Redmi में नहीं देखने को मिली, जो कि काफ़ी बेटर UI बनाता है as compare to Realme UI। यहाँ पर अभी भी काफ़ी सारे ब्लोटवेयर्स हैं, हॉट ऐप्स हो गए, हॉट गेम्स हो गए, ये चीज़ देखने को मिलती है Realme UI में, जो कि नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर दोनों Software काफ़ी स्टेबल हैं, normal day to day usage में दिक्कत नहीं आएगी। मल्टीटास्किंग कर लीजिए, अगर आप ऐप के बिटवीन स्विच कर रहे हैं, ऐप ओपन कर रहे हैं, क्लोज कर रहे हैं, दोनों में आपको इक्वल Performance देखने को मिल जाता है। अपडेट शेड्यूल के बारे में बताएं तो Realme थोड़ा सा बेटर है अपडेट शेड्यूल में, और यहाँ पर आपको लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन मिलता है एंड्रॉइड 13, और यहाँ पर Redmi थोड़ा सा पीछे, थोड़ा सा नहीं है, एक वर्जन पीछे लगभग एंड्रॉइड 12 के साथ आता है। तो अपडेट शेड्यूल में मैं Realme के साथ जाना चाहूँगा। अब बात करते हैं Battery Performance के बारे में। यहाँ पर 5000 मिली एम्प आवर की Battery मिलती है दोनों ही स्मार्टफोन्स में, लेकिन चार्जिंग में फर्क आता है। 67 वॉट्स का चार्जर मिलता है Realme में और वहीं पर 120 वॉट का चार्जर मिलता है Redmi में। अब देखो चार्जिंग स्पीड में यहाँ पर डिफरेंस आता है, लगभग Battery बैकअप एक दिन का आराम से निकाल देते हैं दोनों ही फोन्स, तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस चार्जिंग में Realme जो है थोड़ा सा पीछे as compare to Redmi। Redmi जो है 20 मिनट के आसपास लगभग कंप्लीटली चार्ज हो जाता है 0 टू 100%, जो कि अपने आप में काफी बढ़िया है। 120 वॉट का जो चार्जर है इस फोन को बहुत जल्दी चार्ज करता है। एंड now सबसे बड़ी चीज के बारे में बात करते हैं, वो है दोनों ही फोन्स का कैमरा। यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं स्पेक्स के बारे में। Redmi में आपको मिल जाएगा 200 मेगापिक्सल का OIS camera, primary camera, और साथ ही साथ आपको Realme में मिलता है 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा। दोनों ही में आपको 8 मेगापिक्सल की अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल के मैक्रो और साथ ही साथ 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाते हैं। देखो Xiaomi ने इस बार पहली बार Redmi के डिवाइसेस में 200 मेगापिक्सल का कैमरा इस्तेमाल किया है और यहाँ पर काफी सारे फीचर्स मिल जाते हैं आपको इस कैमरा में। यहाँ पर एक ALD feature भी मिल जाता है जो कि बेसिकली एटॉमिक लेयर डिपोजिशन है, जो कि ग्लेस और रिफ्लेक्शन को काफी कम करता है और ऑप्टिमाइज करता है डिफरेंट लाइटिंग सिनेरियोज में, जो कि एक्चुअली दिखता भी है नॉर्मल यूसेज में। यहाँ पर अगर कंपैरिजन की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डे लाइट शॉट्स में दोनों ही फोन्स में काफी डिफरेंसेस हैं। Xiaomi जो है काफी नेचुरल टोन देता है और वहीं पर Realme में थोड़ी सी ज्यादा वाइब्रेंसी है फोटोज में, बट मैं प्रेफर करता हूँ Xiaomi की प्रोसेसिंग। यहाँ पर थोड़ी सी क्लोज टू नेचुरल है और वहीं पर Realme जो है काफी वाइब्रेंट फोटोज के कारण जो शेडोज एरिया है उसमें डिटेल्स बहुत कम कर देता है। फॉर एग्जाम्पल इस फ्लावर के पिक्चर में आप देख सकते हैं Realme जो है काफी ब्राइटन अप कर देता है पिक्चर को और साथ ही साथ वो हाईलाइट्स में डिटेल को काफी कम कर देता है, यानी कि यहाँ पर तो डिटेल दिख ही नहीं रही है। और वहीं पर Xiaomi जो है काफी अच्छे से मेंटेन करता है और यही ALD technology की मदद से आप देख पा रहे हैं कि जो ओवरऑल इमेज है, हाईलाइट्स और शेडोज दोनों ही Xiaomi में काफी बैलेंस्ड है। और यही चीज वाइड एंगल कैमरा में भी दिखती है और Xiaomi में आप देख सकते हैं कि जो शेडोज रीजन है वहां पर जो ब्लैक पोर्शन है वो काफी कम है और वहीं पर Realme में ब्लैक पोर्शन के कारण जो शेडोज में डिटेल्स हैं वो काफ़ी कम है। यहाँ पर एच डी आर Performance भी रियलमी में काफ़ी इनकंसिस्टेंट लगी और वहीं पर रेडमी जो है काफ़ी कंसिस्टेंट रिजल्ट्स निकाल कर देता है। ह्यूमन शॉट्स और पोर्ट्रेट्स की बात करें तो यहाँ पर Redmi Note 12 Pro Plus में स्किन टोन को काफ़ी नेचुरल रखा है और वहीं पर रियलमी जो है ब्राइटन अप करने की कोशिश करता है। यहाँ पर एज डिटेक्शन की बात करें तो रेडमी में एज डिटेक्शन काफ़ी बेटर लगते हैं। यहाँ पर अगर आप इस इमेज को देखें तो कान के आसपास जो एरिया है उसको भी ब्लर कर दिया है रियलमी ने और वहीं पर रेडमी ने इंटैक्ट रखा है। सेल्फीज की बात करें तो सरप्राइजिंगली रियलमी यहाँ पर काफी बेटर काम करता है। पिक्चर की शार्पनेस ले लीजिए, स्किन टोन्स ले लीजिए और साथ ही साथ स्ट्रक्चर्स ले लीजिए, ये सारी चीजें रियलमी बहुत बढ़िया से निकाल कर दे रहा है। और वहीं पर रेडमी जो है मेजेंटा टाइप स्किन टोन को रख रहा है और काफी सॉफ्ट कर दे रहा है इमेज को। तो यहाँ पर सेल्फीज के मामले में रियलमी काफी बेटर है एज कंपेयर टू रेडमी। अगर लो लाइट फोटोज पे आए तो यहाँ पर रेडमी जो है काफी बेटर काम करता है अपने प्राइमरी कैमरा से, और लेकिन सेल्फीज की बात करें तो यहाँ पर रियलमी जो है बेटर काम करता है लो लाइट में। वीडियोस की बात करें तो दोनों ही फोन 4K 30 FPS तक सपोर्ट करते हैं और साथ ही साथ 1080p 60 FPS capture कर सकते हैं। स्टेबलाइजेशन आपको मिल जाती है 1080p at 30 FPS दोनों ही स्मार्टफोन्स में, और दोनों स्मार्टफोन्स की जो स्टेबलाइजेशन है वो उतनी बढ़िया नहीं है। अगर आप वीडियो सैंपल देखें तो यहाँ पर फ्रेम जो है काफी वाइड मिल जाती है रेडमी में और वहीं पर रियलमी में काफी क्रॉप्ड है, लेकिन स्टेबलाइजेशन स्लाइटली बेटर लगती है रियलमी में एज कंपेयर टू रेडमी। लेकिन ओवरऑल दोनों ही का वीडियो Performance मुझे उतना बढ़िया नहीं लगा। तो ओवरऑल कैमरा Performance की अगर बात करें तो मैं जाना चाहूंगा रेडमी के साथ। रेडमी का जो प्राइमरी कैमरा है वो काफी बेटर काम करता है एज कंपेयर टू रियलमी। यहाँ पर अगर आप ओवरऑल कैमरा कंपोजिशन देखें, शेडोज, हाईलाइट्स और इवन कलर्स, वो ज्यादा बेटर मिलती है आपको रेडमी में as compare to Realme. And now finally बात करते हैं वर्डिक्ट के बारे में कि आपको कौन सा लेना चाहिए। और ये देखो अपने अपने प्रेफरेंसेस में आ जाता है कि आप क्या प्रेफर करते हैं। Design और Display क्वालिटी आपको बेटर चाहिए देखने में तो Realme 10 Pro Plus आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा एज कंपेयर टू रेडमी। लेकिन उसके अलावा अगर आपको सर्टिफिकेशन ज़्यादा चाहिए, गोरिल्ला ग्लास का सर्टिफिकेशन, आईपी रेटिंग चाहिए, 3.5 mm जैक के साथ साथ आईआर ब्लास्टर चाहिए और एक कंसिस्टेंट प्राइमरी कैमरा, तो आप रेडमी के साथ जा सकते हैं। बाकी चीज़ें आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है, काफ़ी ऑप्टिमाइज्ड है और Display में वो जिटर भी नहीं है जो चीज़ आपको रियलमी में देखने को मिलती है, अभी तक वो फिक्स नहीं किया है। तो ये था मेरा रिव्यू, और रिव्यू नहीं कहेंगे, कंपैरिजन एक्चुअली इन दोनों ही फोन्स का। I hope आप एक परचेज डिसीजन पे आ पाएंगे। प्राइस लगभग बता दूं कि लगभग 25 से तीस हज़ार रुपये के बीच में रेडमी 12 Pro Plus आएगा, तो लगभग इक्वल प्राइसिंग कह सकते हैं। Realme 10 Pro Plus जो है लगभग पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास आपको मिल जाता है अभी के टाइम में। तो आप देख लेना कि ये डिफरेंसेस है दोनों ही फ़ोन्स में, आपके हिसाब से आपको क्या बेटर लगता है तो आप चूज़ करके इन दोनों फ़ोन्स में से एक खरीद सकते हैं। ऑलराइट गाइस, तो ये था डिफरेंसेस दोनों ही फ़ोन्स का और कंपैरिजन। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। I hope आपका कोई सुझाव हो या फिर कुछ पूछना हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप जरूर पूछेंगे। मिलते हैं जल्दी कुछ ऐसे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।